हेलो नमस्कार बच्चों। अभी तक के हमारे जो दो वीडियो थे उनमें हम लोगों ने डिस्कस किया था कि आप रेडियस और वेलोसिटी एंथ बोर ऑर्बिट के लिए कैसे फाइंड करेंगे, और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि आप एंथ बोर ऑर्बिट के लिए एनर्जी किस तरीके से फाइंड करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मैंने लास्ट क्लास में आपको एक एक्सप्रेशन बताया था कि एंथ ऑर्बिट के लिए जो वेलोसिटी आएगी आपकी two pi K Z E square upon N H. अब लास्ट वीडियो जाके देखिएगा जिसमें लिखा हुआ है कि velocity for nth Bohr orbit, वो वाली वीडियो देखिएगा, आपको वहाँ से क्लियर होगा। आप रेडियस से स्टार्ट कीजिएगा और फिर वेलोसिटी, रेडियस देखिएगा पहले, वेलोसिटी देखिएगा, आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझ आएगा। ठीक है, अब आपको पता है जो kinetic energy होती है वो आपकी क्या होती है, हाफ एम वी स्क्वायर। तो आप जो v की वैल्यू है ये वी एन यहाँ पे पुट कीजिएगा तो आप देखिए क्या बनेगा, half M two pi K Z E square upon N H का स्क्वायर। तो kinetic energy आपकी क्या आएगी देखिएगा, one upon two M into four pi square K square Z square E to power four upon N square H square. ठीक है, यहाँ से टू से टू कैंसिल होगा तो टू आएगा, तो आपकी जो kinetic energy बनेगी वो क्या बनेगी, two pi square K square Z square E to power four M upon N square H square. ये आपकी क्या बन गई बच्चों, kinetic energy. ये आपकी किसका एक्सप्रेशन आ गया, kinetic energy. अब मेरी पूरी बात सुनिएगा, जो आपकी potential energy होती है, potential energy by two is equals to minus of kinetic energy is equals to total energy. ये एक्सप्रेशन आपका मैंने बोहर वाले जो जिसमें स्टार्ट किया था बोर्स पोस्टुलेट वगैरह, बोर मॉडल, उसके अंदर समझा रखा। तो आपको जब kinetic energy और total energy में जो रिलेशन आपको पता है, kinetic energy का माइनस total energy है, तो total energy क्या बन जाएगी आपकी, minus two pi square K square Z square E to power four M upon N square H square. ये आपकी किसका एक्सप्रेशन आ गया, total energy. ये आपकी क्या है, kinetic energy. ये आपकी क्या है, total energy. और अगर आपको potential energy निकालनी है तो आप या तो potential energy बाई टू को माइनस kinetic energy के इक्वल कीजिए, या potential energy बाई टू को आप total energy के लिए इक्वल कीजिए। तो चलिए मैं कर देता हूँ potential energy by two is equals to total energy, यानी total potential energy क्या रहेगी आपकी, just twice of total energy. E total energy, P क्या है आपकी, potential energy.
तो two into minus two pi square K square Z square E to power four M upon N square H square. तो यहाँ से जो potential energy है वो आपकी क्या बन जाएगी, minus four pi square K square Z square E to power four M upon N square H square. ठीक है, ये आपका एक्सप्रेशन potential energy का आ गया। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं तो मैं total energy का जो एक्सप्रेशन है उसको लेता हूँ। देखिएगा total energy में जो आपने एक्सप्रेशन लिखा है वो क्या लिखा है, minus two pi square K square Z square E to power four M upon N square H square. आप Z square upon N square को छोड़ दीजिए, इसको छोड़ दीजिए, बाकी सारी की वैल्यू जो आएगी ना वो आपकी थर्टीन पॉइंट सिक्स आएगी। तो जो total energy का एक्सप्रेशन होगा thirteen point six into Z square upon N square electron volt per atom बनेगा। और अगर आपको जूल पर एटम में निकालना है तो आपको पता है वन Electron वोल्ट कितना होता है, one point six into ten to the power minus nineteen joule. तो यहाँ पे बन जाएगा minus two point one eight into ten to the power minus eighteen Z square upon N square joule per atom. ये दोनों एक्सप्रेशन आपके पास बन जाएंगे किसके, total energy. अब यहाँ पे आगे अगर हम लोग बात करते हैं तो हम लोगों के पास क्या होता है, दो एक्सप्रेशन बने, तो यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं कि जो एनर्जी होगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी Z square upon N square के। यानी अगर आप E one upon E two लिखते हैं तो आप लिखेंगे Z one upon Z two का whole square into N two upon N one का होल स्क्वायर। यानी एनर्जी जो आपकी होगी, यानी जो आपकी एनर्जी होगी वो जेड स्क्वायर के डायरेक्टली है और एन स्क्वायर के इन्वर्सली है। तो यहाँ से देखिएगा आप, दो कंडीशन हो सकती है। पहला हो सकता है कि जेड वन किसके इक्वल आ जाए, जेड टू के, और दूसरा हो सकता है एन वन किसके इक्वल आ जाए, एन टू। तो जेड वन अगर जेड टू के इक्वल आएगा तो देखिएगा E one upon E two क्या बनेगा आपका, वो बनेगा N two upon N one का होल स्क्वायर। और अगर एन वन एन टू के इक्वल आएगा तो E one upon E two जो आएगा वो क्या बनेगा, Z one upon Z two का होल स्क्वायर। तो यहाँ से एक चीज़ प्रूव होती है कि जो एनर्जी है वो एन स्क्वायर के इन्वर्सली है और जो एनर्जी है वो जेड स्क्वायर के क्या है बच्चों, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। ठीक है, I think यहाँ तक समझ आएगा। जो एनर्जी आप लोगों ने लिखी minus thirteen point six into Z square upon N square, अगर मैं बात करूँ फॉर एच एटम, तो हाइड्रोजन एटम का जेड कितना होगा? वन। तो एनर्जी कितनी होगी? Minus thirteen point six upon N square. ये किसी भी एंथ के लिए बोल सकते हो आप, एंथ के लिए बोल सकते हो, ई एंथ। तो देखिएगा अगर बोर में मैं डिफरेंट शेल बनाता हूँ, जैसे मैंने N is equal to first shell, second shell, third shell, fourth shell, इस तरीके से fifth shell, N is equal to infinite, जहाँ एनर्जी कितनी होती है आपकी? ज़ीरो। तो यहाँ आप एन की वैल्यू वन पुट करेंगे या माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स आएगी, यहाँ एन की वैल्यू टू पुट करेंगे तो माइनस थ्री पॉइंट फोर आएगी, यहाँ एन की वैल्यू थ्री पुट करेंगे minus one point five one आएगी, एन की वैल्यू फोर पुट करेंगे तो minus zero point eight five आएगी। अब आपसे डिफरेंस पूछा जा सकता है। अब आप देखिएगा यहाँ पे, मैंने लास्ट क्लास में भी बताया था आपको, जैसे जैसे आप यहाँ जा रहे हैं आपकी एनर्जी देखिए क्या होती जा रही है, इंक्रीज। बट जब आप डिफरेंस लेंगे तो आप डिफरेंस लेके देखिएगा यहाँ पे, ठीक है, ये डिफरेंस आपका 10.2 Electron वोल्ट का आएगा, ये डिफरेंस आपका 1.89 Electron वोल्ट का आएगा, ये डिफरेंस आपका 0.66 Electron वोल्ट का आएगा। तो यहाँ पे जो डिफरेंस है आपका कंटिन्यूसली, यानी E two minus E one, फिर उसके बाद E three minus E two, फिर उसके बाद E four minus E three, ये डिफरेंस कंटिन्यूसली क्या होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। यानी डिफरेंस कम होता जा रहा है आपका, और जो आपकी एनर्जी है वो इंक्रीज होती जा रही है। अगर आपको यहाँ kinetic energy निकालनी है तो आपको पता है kinetic energy माइनस होती है, तो kinetic energy आ जाएगी thirteen point six upon N square. और अगर potential energy फाइंड करनी है तो potential energy total energy का जस्ट डबल होता है बेटा, तो minus thirteen point six upon N square into two करेंगे डबल, तो potential energy कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगी twenty seven point two upon N square. ये किसमें, Electron वोल्ट पर एटम में, इसकी भी यूनिट क्या है, Electron वोल्ट पर एटम, और इसकी भी यूनिट क्या है, electron volt per atom. I think video आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Thank you.